नमस्कार प्यारे बच्चों, आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो आज की कार्यपत्रिका हमारी हिंदी कार्यपत्रिका है, जो कि कार्यपत्रिका संख्या 175 का ए पार्ट है। यानी कि आज हमारे सामने दो Worksheet होंगी। पहली Worksheet है हमारी हिंदी कार्यपत्रिका। चलिए देखते हैं हमें क्या करना है। नमस्कार प्यारे बच्चों, आशा है कि आप स्वस्थ होंगे। आप सभी ने पाठ मुफ्त ही मुफ्त पढ़ा। आइए आज हम पाठ पर आधारित कुछ और रोचक गतिविधियां करेंगे तथा पाठ से कुछ नया भी सीखेंगे। तो प्रश्न एक देखते हैं। नीचे कुछ पंक्तियों में कहानी का सार दिया गया है। सार मतलब पूरी कहानी यहाँ पे लिख दी गई है। जो ज़रूरी चीज़ें थी वो यहाँ लिखकर पूरी कहानी का सार लिखा गया है, परंतु हम इन पंक्तियों में कुछ शब्द लिखना भूल गए हैं। तो चलिए निम्नलिखित पंक्तियों को बोलकर पढ़िए और खाली स्थानों को भरने में हमारी मदद कीजिए। तो चलिए देखते हैं और खाली स्थानों को भरते हैं। एक दिन भीखू भाई का मन नारियल खाने का हुआ। तो यहाँ हम क्या लिखेंगे? नारियल। घर में एक भी नारियल नहीं था। यहाँ हम लिखेंगे एक भी नारियल नहीं था। एक भी नारियल यहाँ लिखेंगे और यहाँ आ जाएगा नारियल। भीखू भाई बहुत ही कंजूस थे। यहाँ आएगा कंजूस। नारियल लेने के लिए वे बाजार, मंडी और बंदरगाह में गए, परंतु उन्हें कहीं भी नारियल नहीं मिला। तो यहाँ बाजार, मंडी और बंदरगाह और यहाँ आ जाएगा नारियल नहीं मिला। तब उन्होंने नारियल को खुद ही पेड़ से तोड़ने का फैसला किया। जैसे ही उन्होंने नारियल को पकड़ा, उनका पैर फिसल गया। उन्होंने मदद के लिए ऊंट वाले को बुलाया। हरे हरे पत्ते देखकर ऊंट अपनी जगह से हिल गया। अब ऊंट वाला और वो दोनों ही हवा में झूलने लगे। तभी एक घुड़सवार को, यहाँ क्या आएगा? घुड़सवार। यहाँ हम शब्द लिखेंगे घुड़सवार। तभी एक घुड़सवार को उन्होंने मदद के लिए पुकारा, लेकिन अब घोड़ा भी घास देखकर, यहाँ पे हम लिखेंगे घास देखकर उसे खाने के लिए आगे बढ़ गया। घोड़े के हिलने से वे तीनों हवा में, यहाँ क्या आएगा? लटकने लगे। दोनों ने भीखू भाई से निवेदन किया कि वे नारियल को न छोड़ें। इसके बदले घोड़े वाले ने उन्हें सौ रुपए और ऊंट वाले ने उन्हें दो सौ रुपए देने की पेशकश की। इतने सारे रुपयों की बात सुनकर भीखू भाई ने अपनी दोनों बाहें बाहें फैला दी और वे तीनों ही नीचे गिर पड़े। अचानक एक बड़ा सा नारियल, यहाँ हम लिखेंगे नारियल, भीखू भाई के सिर पर आ फूटा, वो भी बिल्कुल मुफ्त।
तो चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न दो, पाठ में भीखू भाई ने नारियल वाले से पूछा, शू छे भाई? इसका मतलब ये गुजरात की भाषा का वाक्य है, इसका मतलब होता है क्या है भाई। ऐसे ही भीखू भाई गुजरात के रहने वाले थे, वहां गुजराती भाषा बोली जाती है। आइए अब हम कुछ और राज्यों में बोली जाने वाली भाषाओं के बारे में जानते हैं। संकेत वाक्यों की सहायता से शब्द जाल में से, ये है हमारा शब्द जाल है और ये हमारे संकेत वाक्य हैं जिनको देखकर हमें शब्द जाल में से शब्द छांटने हैं। तो चलिए देखते हैं पहला संकेत वाक्य क्या कहता है। केरल में बोली जाने वाली भाषा। अब केरल में कौन सी भाषा बोली जाती है? केरल में बोली जाती है मलयालम भाषा। अब इस शब्द जाल में से हमें मलयालम देखना है। मलयालम कहाँ है? मलयालम तो ये रहा बिल्कुल शुरू में ही मलयालम। तो मलयालम यहाँ हम उत्तर में क्या लिखेंगे? मलयालम। ये हो गया मलयालम। यहाँ उत्तर में लिखने की जरूरत नहीं है, सही उत्तर ढूंढकर उस पर गोला लगाना है। तो ये हमारा सही उत्तर है, यहाँ हम गोला लगा देंगे मलयालम। ख वाक्य क्या कहता है? गोवा में बोले जाने वाली भाषा। गोवा में बोली जाती है कोंकणी। ये रहा कोंकणी भाषा, कोंकणी। उसके बाद आते हैं हम हरियाणा में बोली जाने वाली भाषा। ये है हरियाणवी। कहाँ है हरियाणवी? ये रहा हरियाणवी, हरियाणवी भाषा। उसके साथ साथ पंजाब में बोली जाने वाली भाषा कौन सी है? पंजाबी। ये रहा पंजाबी। तो चलिए प्रश्न तीन देखते हैं। पाठ में कुछ शब्दों के जोड़ों का प्रयोग किया गया है, जैसे मीठा मीठा। तो दो शब्द, एक ही शब्द दो बार लिखा गया है, इसको शब्द का जोड़ा बोला है, मीठा मीठा। पाठ में कुछ और शब्दों के जोड़े ढूंढकर लिखिए। तो पहला जोड़ा हम यहाँ क्या लिख सकते हैं? अ से शुरू होने वाला शब्द है, ये हम लिख सकते हैं अच्छे अच्छे। और ख में लिख सकते हैं ऊंचे ऊंचे। और ग में लिख सकते हैं हम ज से क्या बन सकता है? जल्दी जल्दी। जल्दी जल्दी चढ़ रहे थे भीखू भाई पेड़ पर। और इसके अलावा हम लिख सकते हैं च से चढ़ते चढ़ते, चढ़ते चढ़ते उनका पैर फिसल गया था, पैर फिसल गए थे। तो यहाँ हम लिखेंगे चढ़ते चढ़ते। तो ये हो गया हमारा अच्छे अच्छे, ऊंचे ऊंचे, जल्दी जल्दी और चढ़ते चढ़ते। प्रश्न चार देखते हैं। नीचे कुछ स्थानों के नाम दिए गए हैं, इनमें से जिन स्थानों पर भीखू भाई नारियल की खोज में गए थे उन स्थानों के नाम के नीचे सही का चिन्ह लगाइए। अब हमें पता है भीखू भाई नारियल लेने के लिए कहाँ कहाँ गए थे।
मंडी में गए थे वो, बिल्कुल ठीक है, ये सही का निशान यहाँ लगाना है। गाँव में तो नहीं गए, बंदरगाह में गए थे, यहाँ हम ठीक का निशान लगाएँगे। बगीचे में भी गए थे, ठीक का निशान। शहर में नहीं गए, बाजार में गए थे, यहाँ ठीक का निशान। और मॉल में नहीं गए तो हम यहाँ ठीक का निशान नहीं लगाएँगे। और इसके साथ साथ आपको अभ्यास पुस्तिका से पृष्ठ संख्या 140 पर जो अभ्यास के लिए कार्यपत्रिका दी गई है वो भी आपको करनी है। तो आज की हमारी दूसरी Worksheet, Worksheet नंबर 175 B part EVS की Worksheet होने वाली है। चलिए इसको देखते हैं। नमस्ते बच्चों, हम आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ होंगे। प्यारे बच्चों, पिछली कार्यपत्रिका में हमने जानवरों के विभिन्न प्रकार के कान और खाल के बारे में पढ़ा था। आज हम जानेंगे कि कौन से जानवर अंडे देते हैं और कौन से बच्चों को जन्म देते हैं। जिन जानवरों के कान दिखाई देते हैं वही जानवर बच्चे को जन्म देते हैं, जिनके कान दिखाई नहीं देते वो अंडे देते हैं। अब प्रश्न एक है, अब आप नीचे दिए गए चित्रों की सहायता से जानवरों के नाम बताइए और अपनी कॉपी में लिखिए। यानी कि इन जानवरों के नाम बताने हैं और अपनी कॉपी में लिखना है उन नामों को, और उसके साथ साथ ये भी बताना है इनमें से कौन से जानवर अंडे देते हैं और कौन से जानवर बच्चे देते हैं। तो यहाँ हम जानवर देख लेते हैं कौन कौन से जानवर हैं। ये है हमारे पास मेंढक, ये है शुतुरमुर्ग, मोर, गाय और मुर्गी, कंगारू, सुअर, कुत्ता, बत्तख और शेर। तो इनमें से अंडे देने वाले जानवर कौन से हैं और बच्चे देने वाले जानवर कौन से हैं? तो जिसके कान हमें दिखाई देते हैं वह जानवर बच्चे को जन्म देने वाले जानवर हैं, और दूसरे जिसके कान नहीं दिखाई दे रहे वो हैं अंडे देने वाले जानवर। तो अंडे देने वाले जानवर कौन से हो जाएँगे? मेंढक हो जाएगा, इसके अलावा शुतुरमुर्ग हो जाएगा, फिर हो जाएगा मोर, और हो जाएगा हमारा मुर्गी और बत्तख। ये हमारे अंडे देने वाले जानवर हो गए क्योंकि इनके कान हम नहीं देख पा रहे हैं। और बच्चे देने वाले जानवर कौन हो जाएँगे? गाय, कंगारू और सुअर, कुत्ता और शेर, ये बच्चे देने वाले जानवर हो जाएँगे। प्रश्न दो देखते हैं, ऊपर दिए गए जानवरों के अलावा अंडे देने वाले जानवर और बच्चे देने वाले जानवर का एक एक उदाहरण अपनी कॉपी में लिखिए। तो इन जानवरों के अलावा भी आपके दिमाग में बहुत सारे जानवर होंगे। बिल्ली हो सकती है, छिपकली हो सकती है, सांप हो सकते हैं। उनमें से कोई भी जानवर आप छांट के, अब आपको पता है, आप एक एक उदाहरण अपने हिसाब से अपनी तरफ से लिखेंगे ये। इसके अलावा तीसरा देखते हैं, बच्चों, बहुत समय पहले धरती पर कुछ ऐसे जानवर थे जो अब शेष नहीं हैं। यानी कि पहले कुछ ऐसे जानवर हुआ करते थे जो आज नहीं दिखते हमें, आज है ही नहीं, धरती पर मौजूद ही नहीं है। इन्हीं जानवरों को हम विलुप्त जानवर कहते हैं। कुछ जानवर ऐसे हैं जिनकी संख्या लगातार घट रही है और अगर हमने उनके बचाव के लिए कुछ नहीं किया तो वो भी विलुप्त हो जाएँगे। जैसे हमें पता है बाघों की संख्या कम होती जा रही है। सेव द टाइगर्स के नारे लगते थे, टाइगर को बचाने के लिए बोला जाता है ताकि टाइगर विलुप्त ना हो जाएँ, ख़त्म ना हो जाएँ बिल्कुल ही। अलग तरीके के जानवर हमारे लिए काम के होते हैं, यानी कि प्रकृति में संतुलन बनाने का काम करते हैं। अगर एक जानवर खत्म होता है तो उसका प्रभाव सबके ऊपर पड़ता है, तो इसलिए हम कोशिश करते हैं कि कोई जानवर विलुप्त ना हो, उनको बचाए रखने की कोशिश की जाती है। तो ऐसे ही दो जानवर साथ में दिए गए हैं, इन जानवरों के नाम अपनी कॉपी में लिखिए और यह भी बताइए कि इनमें से कौन सा जानवर विलुप्त हो चुका है और कौन से जानवर की संख्या लगातार घट रही है। तो ये जानवर है हमारा बाघ, इसकी संख्या लगातार घट रही है। आप कॉपी में लिखेंगे बाघ की संख्या लगातार घट रही है। और कौन सा जानवर जो विलुप्त हो चुका है, इस जानवर का नाम है डायनासोर। डायनासोर की जो प्रजाति है वो बिल्कुल विलुप्त हो चुकी है। तो विलुप्त हो चुका वाला जानवर कौन है? डायनासोर। और संख्या लगातार जिसकी घट रही है वो है बाघ। चलिए प्रश्न चार देखते हैं। नीचे दिए गए कथनों के सामने सही या गलत लिखकर बताइए कि कौन से उपाय जानवरों की संख्या को घटने से रोक सकते हैं। यानी कि हमें जानवर की संख्या कम नहीं होने देनी, उनको बचाए रखना है। तो हमें सही और गलत लगा के ये बताना है कि कौन से उपाय जानवर की संख्या घटने से रोक सकते हैं तो उस पर ठीक लगाना है, नहीं रोक सकते तो गलत का निशान लगाना है। जैसे पहला वाक्य देखते हैं, हमें जानवरों की खाल, दांत या अन्य किसी अंग से बनी वस्तुएँ नहीं खरीदनी चाहिए। बिल्कुल ठीक है ये, क्योंकि हम खरीदेंगे तो जानवर को मारना पड़ेगा, ऐसे संख्या कम हो जाएगी। दूसरा वाक्य है, हमें जानवरों के शिकार को बढ़ावा देना चाहिए। बिल्कुल नहीं बढ़ावा देना चाहिए, जिससे जानवर कम हो जाते हैं। और तीसरा, हमें अपने परिवार और दोस्तों को जानवरों की रक्षा हेतु जागरूक करना चाहिए। बिल्कुल हमें दूसरों को भी बताना चाहिए कि कैसे हम दूसरों की, कैसे दूसरे जानवरों को हमें बचा के रखना जरूरी है। और अगला वाक्य है, हमें जानवरों पर हो रहे अत्याचार को नज़रअंदाज कर देना चाहिए। यानी कि जानवरों पर जो अत्याचार हो रहा है उसके ऊपर हमें ध्यान नहीं देना चाहिए। ये तो गलत बात है, हमें ध्यान देना चाहिए, जानवरों को बचा के रखना चाहिए। इसके साथ साथ अभ्यास पुस्तिका में से आपको पृष्ठ संख्या तेरह और चौदह पर जो कार्यपत्रिका दी गई है वो भी आपको पूरी करनी है।
आज की क्लास यहीं ख़त्म होती है। अगर आपके कुछ डाउट्स अभी भी बाकी हैं तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। कल फिर मिलेंगे, कुछ नया सीखेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।